नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सदन में अपने भाषण के दौरान मणिपुर का जिक्र किया और पानी पीकर congress को कोसा। पीएम मोदी ने कहा कि साल उन्नीस सौ छियासठ में मिजोरम में भारतीय वायुसेना की ओर से बमबारी की, उस वक्त इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी और उन्होंने वायुसेना का गलत इस्तेमाल किया। इस बयान के बाद से राजनीतिक उथल पुथल होना लाजमी था। मोदी के इस बयान के बाद BJP के ट्विटर वीर एक्टिव हो गए और एक बार फिर से congress को घेरने के काम में जुट गए। सबसे पहले सामने आया BJP I T cell के हेड अमित मालविया, जिन्होंने एक निजी चैनल से बातचीत में एक बार फिर से जनता के सामने झूठ परोसा और जनता को गुमराह करने की कोशिश। पीएम मोदी के इसी बयान के आधार पर अमित मालविया ने राजस्थान के congress नेता सचिन पायलट के पिता राजेश पायलट को लेकर ऐसा बयान दिया जिससे BJP फंसती नजर आ रही है, क्योंकि अमित मालविया पर झूठे तथ्य परोसने का आरोप लगा है। इसके साथ ही सचिन पायलट ने सबूत के साथ मालविया के झूठ का पर्दाफाश कर दिया है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर मालविया ने क्या झूठ बोला। दरअसल मालविया ने कहा था, राजेश पायलट और सुरेश कलमाड़ी भारतीय वायुसेना के उन विमानों को उड़ा रहे थे जिन्होंने पांच मार्च उन्नीस सौ छियासठ को मिजोरम की राजधानी आइजोल पर बम गिराए। बाद में दोनों congress के टिकट पर सांसद और सरकार में मंत्री भी बने। स्पष्ट है कि नॉर्थ ईस्ट में अपने ही लोगों पर हवाई हमला करने वालों को इंदिरा गांधी ने बतौर इनाम राजनीति में जगह दी, सम्मान दिया। बिना तथ्य के परोसे गए इस झूठ का खामियाजा तो BJP को भुगतना ही था, क्योंकि झूठ ज्यादा दिन नहीं चलता है। congress नेता सचिन पायलट ने इसका पर्दाफाश कर दिया और तथ्यों को पेश करते हुए उन्होंने अपनी बात सबके सामने रखी। सचिन पायलट ने मालविया को जवाब देते हुए लिखा, अमित मालविया जी, आपके पास गलत तारीख, गलत तथ्य है। हाँ, भारतीय वायुसेना के पायलट के रूप में मेरे दिवंगत पिता ने बम गिराए थे, लेकिन वो उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान तत्कालीन पूर्वी पाकिस्तान पर बम गिराया था, ना कि पांच मार्च उन्नीस सौ छियासठ को मिजोरम पर, जैसा कि आप दावा कर रहे हैं। उन्हें उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ को भारतीय वायुसेना में नियुक्त किया गया था। जय हिंद एवं स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं। सचिन पायलट ने एक दस्तावेज की तस्वीर भी साझा की। जानकारी के मुताबिक ये राजेश पायलट का नियुक्ति पत्र है। BJP के I T cell ने ये बयान तो दे दिया, लेकिन अब ये बयान आगामी चुनाव के लिए BJP की गले की फांस बन सकता है, क्योंकि राजस्थान में अभी BJP का कोई वर्चस्व नहीं है। मालविया के इस बयान से राजस्थान के गुज्जर समाज में नाराजगी है। इसका खामियाजा BJP को भुगतना पड़ सकता है। इसे आप इस तरीके से समझ सकते हैं, पायलट से पंगा BJP को पड़ेगा भारी। राजस्थान के बारह जिलों में गुज्जर समाज का प्रभाव देखने को मिलता है। दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव में congress ने गुज्जर समाज के बारह नेताओं को प्रत्याशी बनाया था।
इनमें से सात चुनाव जीतने में कामयाब रहे थे। दूसरी ओर भाजपा ने गुज्जर समुदाय के नौ लोगों को टिकट दिया था, मगर इनमें से कोई भी चुनाव जीतने में कामयाब नहीं हो सका। बसपा ने गुज्जर समाज से जुड़े जोगिंदर सिंह अवाना को चुनावी मैदान में उतारा था। वे चुनाव जीतने में कामयाब रहे थे। बाद में सपा के सभी विधायकों के congress में शामिल हो जाने के कारण congress में गुज्जर समाज के आठ विधायक हो गए थे। इस बार BJP की कोशिश थी कि गुज्जर समाज को साथ ला सके, लेकिन अमित मालव्य के इस बयान से पार्टी की मुसीबत बढ़ सकती है। कहा जा सकता है कि अगर जल्द डैमेज कंट्रोल नहीं किया गया तो पार्टी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार।